हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है perfect institute for civil advance technology की क्लास के अंदर, जहां पर कि हम अपने डिप्लोमा बीटेक सिविल इंजीनियर्स का जो है regular subject advance concrete technology उसकी क्लासेस को कंडक्ट कर रहे हैं। साथ में दोस्तों आप हमारे चैनल के ऊपर जो है CT concrete technology, fluid mechanics, hydraulics और आपका सर्वे और जो एस्टिमेशन है कॉस्टिंग है उसकी क्लासेस भी जो है दोस्तों जो है रिवाइज कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारे जो है जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं उनको कंप्लीट किया हुआ है। आप हमारी प्लेलिस्ट पे जाकर उनको चेक कर सकते हैं और अपना जो है सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों बिना किसी देर के जो है आज चलते हैं अपने टॉपिक्स के ऊपर, और उससे पहले एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। तो दोस्तों आज का टॉपिक है दोस्तों, ऑलरेडी हम जो है प्री स्ट्रेस और प्रीकास्ट कंक्रीट के अंदर जो दोस्तों काफ़ी सारे टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। आज हम एडमिक्सचर की बात कर रहे हैं। एडमिक्सचर क्या होता है दोस्तों? जो एडमिक्सचर है वो जनरली रिकमेंडेड नहीं किया जाता है हमारे prestress concrete के ऊपर। However, they may use uh, only with the approval of engineer के जो है अप्रूवल के बाद ही जो है दोस्तों आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और दूसरी बात दोस्तों कि इससे हमारा क्या होता है दोस्तों, स्ट्रेंथ जो है रिड्यूस हो जाती है टेन परसेंट जो है उससे। और दोस्तों इससे हमारा जो है यहाँ पे लिखा हुआ है steel impaired by the use of such admixture until more information is available. The use of chlorides in any form is not recommended. मतलब क्लोराइड का यूज जो है दोस्तों हमारे कंक्रीट के अंदर जो है दोस्तों वो यूज जो है प्रोहिबिटेड होता है, मतलब उसको यूज नहीं करना चाहिए हमारे, हमारे जो है prestress concrete के ऊपर। तो नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलते हैं दोस्तों, जो कि है आज ग्रेड ऑफ कंक्रीट जो है दोस्तों, grade of concrete use for pre stress work shall be in grades as per the below tables. दोस्तों यहाँ पर जो टेबल है एम थर्टी के अंदर जो है दोस्तों अगर हम बात करें तो थर्टी न्यूटन पर जो है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर जो है स्ट्रेंथ गेन करते हैं thirty five days twenty eight days के अंदर, जैसे ही thirty five, thirty five newtons, forty, forty, forty newtons per M M square जो है दोस्तों स्ट्रेंथ गेन करता है। और एम सिक्सटी तक जो है दोस्तों हम लोग ग्रेड ऑफ कंक्रीट यूज करते हैं prestress concrete के लिए दोस्तों। उसके बाद note for pretension pre stress concrete, the grade of concrete shall be not less than M forty से कम नहीं होना चाहिए prestress concrete के लिए। ठीक है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है prestress concrete के लिए जो दोस्तों हमारा जो है एम फोर्टी से कम नहीं होना चाहिए। सेकंड दोस्तों prestressing steel, the steel used for prestressing the concrete shall be one of the following. कौन सा दोस्तों? हार्ड, हार्ड जो है drawn high tensile wires, steel wires of diameter ranging 1.5 to 8 mm and having tensile strength and other properties as specified in the following uh, clauses. Hardened drawn steel wires may be used either as a single wire or in the form of cable, मतलब या सिंगल वायर के रूप में या फिर जो केबल के रूप में हम लोग यूज कर सकते हैं हार्ड स्टील को। ठीक है दोस्तों, हाई टेंसाइल एलॉय जो है स्टील बार्स जो है point nine point five M M to बत्तीस एम एम डाया जो है दोस्तों हम लोग यूज कर सकते हैं।
अपने जो है हाई टेंसाइल स्टील जो है इस प्रीस्ट्रेस कंक्रीट के लिए। हाई टेंसाइल स्टील वायर जो है दोस्तों अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ जो है दोस्तों एफ एस से इसको डिनोट किया जाता है। High tensile steel wires used for pre-stressed concrete shall be conform to the requirement uh, shown in the tables जो दिखा रखी है। अगर हम बात करें दोस्तों मिनिमम, यहाँ पे minimum ultimate tensile strength strength और high style high tensile steel wires जो हम लोग यूज करते हैं, nominal diameter of diameter of wires eight M M diameter जो है दोस्तों वो कितना tensile strength, ultimate tensile strength जो है दोस्तों गेन कर सकती है फोर्टीन हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। सात डाया की जो वायर होती है दोस्तों fifteen hundred newton पर एम एम स्क्वायर, पाँच डाया की जो है sixteen hundred newton पर एम एम स्क्वायर, चार डाया की सत्रह सौ चालीस पचास और तीन डाया की जो है उन्नीस सौ newton पर M M square ultimate strength जो है वो कर सकती है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है दोस्तों प्रूफ स्ट्रेस। प्रूफ स्ट्रेस का होता है एफ वाई से डिनोट किया जाता है। जैसे दोस्तों टेंसाइल स्ट्रेंथ को जो हम लोग अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ को एफ एस से डिनोट करते हैं, वैसे ही प्रूफ स्ट्रेस को एफ वाई से डिनोट किया जाता है। The proof stress shall not be less than eighty percent of the minimum ultimate tensile strength से कम नहीं होनी चाहिए, एटी परसेंट से कम नहीं होनी चाहिए प्रूफ स्ट्रेस। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है एलोंगेशन एंड रैप्चर। एलोंगेशन और रैप्चर क्या है दोस्तों, elongation of rupture shall not be less than two percent over a gauge over a gauge length of two hundred metre two hundred M M when tested in accordance with the I S fifteen twenty-one methods of tensile, uh, tensile uh, testing of wires. Surface conditions of wire कैसे होनी चाहिए दोस्तों, wire shall be free from rust होनी चाहिए, scales and other similar uh, deleterious materials uh, liable to uh, affect adverse proper tension or it's bound with the concrete. Slight rust may be permitted provided it is not loose, मतलब कि दोस्तों लूज नहीं होनी चाहिए और उसके ऊपर किसी भी तरह का रस्ट नहीं होना चाहिए, डस्ट फ्री होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, कॉइल्स क्या होती है दोस्तों, high tensile steel wire shall be supplied in the coils having a sufficient large diameter of for the wires to lay out straight. ठीक है दोस्तों, मतलब कॉइल्स आपने देखा होंगे जो बड़े बड़े तार होते हैं उनके बंडल्स को कॉइल्स कहा जाता है, बड़े बड़े बंडल्स में आती हैं। ठीक है, हाई टेंसाइल स्टील्स। केबल्स क्या होती है दोस्तों, high tensile steel wire used in marking making the cable shall be comply with the requirement mentioned in the table above. Uh, cables used as per the pre-stress at uh, steel shall consist of a group of single wires arranged in a parallel or standard formation. ठीक है दोस्तों, केबल कॉइल्स, केबल्स क्या होती है दोस्तों, जिसमें कि हमारे बहुत सारी जो है दोस्तों वायर जो है वो लिपटी हुई होती हैं, दैट इज कॉल्ड केबल. और ग्रुप ऑफ जो है cables, group of wires is called cable. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है दोस्तों हमारा, नेक्स्ट है दोस्तों high tensile alloy steel bars. High tensile alloy steel bars क्या होता है दोस्तों, स्ट्रेंथ क्या होती है, सबसे पहले स्ट्रेंथ की बात करते हैं। High tensile alloy steel bar shall have a minimum ultimate tensile strength F S of 950 newton per mm square. Proof stress F Y of the bar shall not be less than 80% of the ultimate tensile strength. ठीक, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, surface condition of bar. Surface condition of bar कैसी होनी चाहिए? The bar as supplied shall be free from surface flaws and jagged edges. ठीक, कपलिंग यूनिट क्या होती है दोस्तों? Coupling units and similar fixtures used in the conjunction with the wires of bar shall have an ultimate tensile strength of not less than the individual strength of the wires or bar being joined. Mild steel bars क्या होती है दोस्तों? Mild steel bar used as a non tension reinforcement shall confirm, uh, uh, confirmed, uh, to IS 432 and, uh, the man method of bending, binding, uh, and placing shall conform to the class clause for 11 to IS 456 में लिखा हुआ है कि माइल्ड स्टील जो है कैसा यूज होना चाहिए, non tension reinforcement shall be confirmed IS 432 से। ठीक है दोस्तों, हार्ड ड्रॉ स्टील वायर्स क्या होती हैं? Hard drawn steel wires use as non tension reinforcement shall be confirmed IS 432। Next क्या है दोस्तों, handling and transporting precast and prestress concrete. कैसे आप दोस्तों बीम्स को यूज कर सकते हैं और ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, उसके बारे में है। Precast concrete beams which is made in the factory has to be handed, handled and transported to the site. The beam is usually designed for the initial loading on the manner it will be supported in its final position. Hence, while handling the transporting, uh, such a beam also is must be supported in the same manner as it will be the supported in the final position. मतलब उसी तरह से जो है दोस्तों हमें इसको ट्रांसपोर्ट करना चाहिए जैसे कि हमें इसको फाइनल पोजीशन पर रखना है। प्री प्री स्ट्रेसिंग इक्विपमेंट्स क्या होते हैं दोस्तों? प्री टेंशनिंग अपरेटस क्या है दोस्तों? The requirement of these clauses shall apply to both the pre pre-tensioned and the post-tensioned methods of pre-stressing concrete except where mentioned otherwise. Pre-stressing steels may be tensioned by means of levers, screw gauge, screw jacks, hydraulic jacks or similar mechanical apparatus. The method of tension steel covered by the IS codes in generally by the mean of hydraulic or similar mechanical jacks की हेल्प से दोस्तों हम प्री स्ट्रेसिंग कर सकते हैं अपने मेंबर्स के। ठीक, नेक्स्ट क्या है दोस्तों, type of tension apparatus shall be such, uh, such that a control force can be applied. The tensioning apparatus shall not induce dangerous, uh, secondary stress or tension affect, uh, tors-, torsional effects on the steel, concrete or on the anchorage. The anchorage provided for the temporary gripping of wires or bars on the tensioning apparatus shall be secured as such as not damage the wire bars. मतलब वायर बार को डैमेज ना करे, इस टाइप से हमें जो है अपना ट्रांसपोर्टेशन करना चाहिए अपने जो है प्रीटेंशन मेंबर्स की। ठीक है, तो टेम्परेरी ग्रिपिंग डिवाइसेस कौन कौन से हैं दोस्तों? Prestressing tendons may be gripped by wedges, yokes, double acorns or any other approved, approved, uh, type of gripped devices. The precast, the pre, uh, the pre-tensioning wires may be gripped single or in groups. Gripping devices shall be such, uh, that the tension test the wire or wires fixed by them would break before the failure of the grip itself. Releasing device कौन कौन से होते हैं? तो releasing device shall be so designed that during the period between the tensioning and releasing, the tension in the pre-stressing, uh, elements is fully maintained by the positive means such as external anchorage. मतलब कि रिलीज जब आप करें तो उसमें जो है दोस्तों क्या, क्या नहीं होना चाहिए। Releasing the device is design during the period between the tensioning and releasing, the tension in prestressing element is fully maintain, उस पर फुली मेंटेन होना चाहिए, उस पर टेंशन जो है बिल्कुल भी कम नहीं होना चाहिए जब आप उसको रिलीज कर रहे हो। अपने जो, जो हमारे मेंबर्स होते हैं जब हम उनको जब खोलते हैं उसके बिल्कुल भी उस पर जो है दोस्तों उसके टेंशन में कोई भी लूज नहीं होना चाहिए जब आप उसको रिलीज करते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्या है, anchorage. The anchorage may be consist of the any devices patent और otherwise with which complies with the requirement laid down under the following clauses. The anchorage devices shall be capable to holding without more than nominal slip the pre-stressing tendon subjected to load midway um, between the proposed initial pre-stress load or and the ultimate strength of the pre-stressing tendons. ठीक है, एंकरेज कैसी होनी चाहिए दोस्तों? एंकरेज may be consist and of any device patent or otherwise which is comply with the requirement laid down. जो भी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग जो है उसके एंकरेज होनी चाहिए। Following clauses, the anchorage devices shall be capable of holding without more than nominal slips or the pre-stressing tendon subjected to a load midway between the proposed initial prestressing loads and ultimate strength of the prestressing tendons. ठीक, एंकरेज इस टाइप की होनी चाहिए, मतलब एंकरेज में बिल्कुल भी लूज नहीं होना चाहिए, एंकरेज जो है प्रॉपर होनी चाहिए और उसमें जो टेंशन है वो जो है टेंशन मेंटेन होना चाहिए ड्यूरिंग the हमारे प्रोसेस के दौरान। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं आगे के टॉपिक्स के ऊपर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक you.